हेलो गाइस, आज हम बात करेंगे Redmi 8 के बारे में और आज हम बात करेंगे इसके एप्लीकेशंस परमिशंस के बारे में कि कैसे आप लोग किसी भी एप्लीकेशंस में Permission Allow Deny करेंगे। ओके, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लेना है। सो, देखिए, किसी भी एप्लीकेशंस का Permission Allow Deny करना है तो बहुत आसान तरीका है। जैसे कोई भी एप्लीकेशंस की बात करें, मान के चलिए ऐप है हमारे फ़ोन में, हम इसको लॉन्ग प्रेस करें, ऐप इन्फो पे गए इसके, उसके बाद हमें इस पर क्लिक करना है। देखिए लॉन्ग प्रेस करके ऐप इन्फो पे जाने के बाद परमिशंस पे मिलता है, हम ऐप परमिशन इस पर क्लिक करेंगे और जो भी परमिशन रहते हैं, जैसे मान के चलिए इस ऐप में फाइल की परमिशन है तो हम यहाँ से अलाउ कर सकते हैं इसको या फिर डिनाई कर सकते हैं। अलाउ का मतलब ऑन हो गया, डिनाई का मतलब ऑफ हो गया, हो गया। एंड अदर परमिशंस भी रहती है यहाँ पे कि भाई होम स्क्रीन के शॉर्टकट में आना चाहिए, ये लॉक स्क्रीन में दिखना चाहिए, पॉपअप करना चाहिए, परमानेंट नोटिफिकेशन ऑन कर दे, एक्सेट्रा। ओके, सो ये सब के भी यहाँ पे फीचर्स हमें देखने को मिलते हैं। एंड uh, हर एक ऐप्स में हमें अलग-अलग परमिशंस रहती है। जैसे ये ऐप में अलग था, अभी इस ऐप में हो सकता है कुछ ज़्यादा परमिशंस होगी तो हम क्लिक करते हैं परमिशन पे, देखते हैं फाइल का भी चाहिए, इसमें लोकेशन का भी चाहिए, कैमरा भी चाहिए। तो हर एक ऐप्स में अलग-अलग परमिशंस रहती है। ओके, सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.